हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आप देख रहे हैं शाही पार्ट साला और मैं हूँ बीकेशिंग सरसथ में बीपीएसी प्रिलिम्स की तेयारी के लिए मैं लेकर आया हूँ आज बहुत धर्म बहुत असान टॉपिक है और ट्रिकी जीएस भी कुछ लोग लाइक नहीं करते हैं पसंद नहीं करते हैं लेकिन मैं बता दू कि बीपीएसी में जो पांचवाँ आपसन है इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं इस पांचवे option के confusion को कम करने के लिए दूर करने के लिए tricky GS या tricks वाला नियम जो है यह ज़्यादा कारगर सीध होता है पांचवे option आपका बिल्कुल गलत नहीं होने देगा पांचवे option पर confidence लाने के लिए आपको tricky GS या इस प्रकार से पढ़ना ज़्यादा कारगर होता है तो आएए हम लोग यहाँ पर tricky GS के माद्यम से पढ़ते हैं tricky GS में मैंने कुछ points भी लिखे हैं बहुत धर्म यहां से सुरू है बहुत धर्म के प्रवर्तक बुद्ध का जन्म कपिल बस्तु के लुम्बनी नामक ग्राम में शाक के छत्रिय कुल में 563 इस्विपूर्व में बैसाख कृष्ण पूर्णिमा को हुआ था बहुत शाहित को क्या कहा जाता है त्रिपीटक कहा जाता है अगला है रिजडेविज्ड ये एतिहाशकार का नाम है बूलर और रिजडेविज्ड मोहदय ने पीटक का शाबदिक अर्थ टोकरी बताया है गौतम बुद्ध को एशिया का जोती पुझ यानि लाइट आफ एशिया कहा जाता है बुद्ध ने पाँच ब्रहमन शन्यासियों को अपना प्रथम उपदेश दिया जिसे बौध गरंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है ये पाँच बहुत महतपुर्ण पॉइंट्स थे मैंने बताया आईए आगे चलते हैं अब ट्रिक्स की ओर यहां पर एक ट्रिक्स है सीमा सुगा लूयार तो यहां पर बौध के बारे में उनका परीचे को मैंने इस ट्रिक्स में लिया है शी का मतलब शिदार्थ से है सिदार्थ अप लिकता दर सी है मा का मतलब महा माया शी, फर सिधार्थ, मांफ और माय सूफ और सुधोधन, गाफ और गौतमी मतलब लुम्बिनी, यय मतलब यशोधरा और रा मतलब राहुल तो इसको ज़दी आप इस प्रकार से S मतलब सिधार्थ, तो सिधार्थ क्या है? गौतम बुध के बजपन का नाम है गौतम बुध ज़दी कहीं पर कंफ्यूज करता है किसे बिद्यारती को तो निश्टित रूप नाम में भी बहुत सारा कंफ्यूजण है ज़िए आप यह ट्रिक रखते हैं अपने मन में याद तो कोई भी नाम इधर से उधर आपका नहीं जाएगा सबका सब नाम आपको सही से याद रहेगा क्योंकि सीफ और सिदार्त माफ और महामाया सीफ और सिदार्त जो है बुद्ध के बच्पन का नाम है महामाया उनकी माता जो कोलिय वन्स की कन्या थी शुफ और सुद्धो दन उनके पिता थे शाक के गन के मुख्या थे गफ और गौत्मी मौसी या सौतेली मा प्रजापती गौत्मी थी लूफ और लुम्बनी बुद्ध का जन्म लुम्बनी में 563 इस्विपुर्व बैशाक पुर्निमा को हुआ था यफ और यशोधरा उनके पतने थी शाक के कुल के कन्या थी रफ और राहुल शेधार्थ से यसोधरा को एक पुत्र प्राप्त हुआ था जिसका नाम क्या था राहुल था तो शीमा सूगा लू यार जदी आप ट्रिक्स याद रखते हैं तो निस्षित रूप से कोई भी कन्प्यूजन आपको महावेर स्वामी के साथ जो बुद्ध का कन्फिजन हो जाता है ये नहीं होने देगा मैं महावेर स्वामी का वे ट्रिक्स पढ़ाऊंगा लेकिन आभी हम लोग पढ़ रहे हैं बुद्ध का आईए आगे पॉइंट्स देख लेते हैं पॉइंट्स में है शिधार्थ याने बुद्ध के ग्रिह त्याग को बुद्ध की मिर्तियू चार सो तेरा से इस विपूर में कूशी नारा देवरिया उतर प्रदेश में हुई जिसे बौध ग्रंथ में महापरी निर्वान की शंग्या दी गई यानि बुद्ध के मिर्तियू को क्या कहा जाता है महापरी निर्वान कहा जाता है अगला पॉइंट से यह प्रसन बहुत पुछता है कि क्या बौध धर्म में या बौध ग्रंथ के अनुशार बुद्ध प से पूझा जाने वाला सबसे जादा महतपरुन टेवल है यहां से सबसे अधिक कोश्चन पूछे जाते हैं तो सबसे पहले हम लोग बहुत शंगती यहां पर देख लेते हैं बहुत संगती के शाथ साथ उसके इस भी वर्स आपको इस भी वर्स तो नहीं भूलना चाहिए क्य सबहाएं हुई थी बहुत सबहाएं जो हुई थी तो हम लोग बोलते हैं आजा काला शोक कनिस्क ठीक है अका अक इसको बोल सकते हैं यहां पर मैंने लिखा है आका अक और यदि ऐसे बोलेंगे तो आपको इसी प्रकार से रिदम में याद हो जाएगा आजा काला शोक कनिस् सत्रू काला शोक अशोक और कनिस्क ये चार क्रम से हुआ अका अक भी आप यार्द रख सकते हैं यहां पर मैंने लिखा है उसके वाद राबय पाकु रा मतलब राजग्री बै मतलब वैशाली पा मतलब पाटले पुत्रू कू मतलब कुंडलवन इसको भी आप क्रम से याद र रखना कि इसकी अध्याक्षता में बढně सभाएं कुवी बढ़ सभाएं जो प्रथम बढ़ सभाएं कुए इसके अध्यक्ष कौंथ climbingu ममश का पिस्तार क्या है प्रथम तो अब भी आप याद रखेंगे असु गोष और वशुमित्र में आपको यहाँ समझना पड़ेगा कि चतुर्थ बौध शंगती जो थी यही एक बौध संगती विती जिसमें उपाध्यक्ष भी था और इससे पहले तीन बौध संगतियां जो विती उसमें उपाध्यक्ष नहीं थे आप से पूछा जाता है कि किस बौध संगती में उपाध्यक्ष थे तब को चतुर्थ याद रखना है दूसरा कि अशु घोष्दो थे वह उपाध्यक्ष ते और वशुमित्र अध्यक्ष थे ठीक है उपाध्यक्ष के बगल में मैंने उपाध्यक्ष लिख दिय तो प्रथम बाद संगति की उपलब्दी क्या है कि सुत्य पिटक और बिनाय पिटक सुत्य पिटक और बिनाय पिटक की रचना हुई थी प्रथम बाद संगति के बाद किसने की थी आनंद और उपाली ने दूइती बाद संगति की उपलब्दी क्या है कि यह दो भागों में बिभाक्त हो गया था बौध संस्था जो थी दो भागों में बिभाक्त हो गया था एक था अस्थाविर और दूसरा महासंगिक दो भागों में बट गया था तीसरी बौध संगति की क्या उपलब दिया है तो अभिधम पिटक संग भेद रोकने की कारण ठीक है अभिधम प्रतिक में बटा था और लास्त में क्यावा हीन्यान और महायान में भी भाजन हुआ तो चातूर्थ बाध्ध संगते में बाध के जो शंगठन था वह दो भागों में बटा एक का था यहन और दूसरा हो गए महायान ठीक है अगला है बुद्ध के जीवन से संबंदित बाध साड और कमल का जन्म हुआ, घर से लेकर घोडा भागा, साड कमल का जन्म हुआ, घर से लेकर घोडा भागा, पीपल ग्यान का बोध कराए, मिर्तिव तो इस्तूप कराए, तो साड और कमल ये दो चीज़ जो है, यह जन्म का प्रतीक है, घर से लेकर घोडा भागा, यानि घर से जाने का जो प्रतिक है वह घुरा है ग्रेतियाक का प्रतिक क्या है घुरा है people ज्यान का बोध कराये people body breaks है people के बोध कराता है अब मिर्थी तो स्तूप कराये मिर्थी के बाद बुद्ध के सरीर को कहा जाता है कि चौदा भाग में मांट कर पूरे देश भर में 14 इस्तूप का निर्मान करवाया था तो मिर्तियू तो इस्तूप का लाए मिर्तियू के उपरांत उस पर क्या हुआ कि इस्तूप का निर्मान करवाया गया था तो इस्तूप क्या चीज का चिन्न का प्रतीक है तो मिर्तियू का प्रतीक है बहुत धर्में बुद्ध, धम और संग त्रिडत्न कहलाते हैं तो त्रिडत्न जो जैन धर्म में भी था लेकिन आपको mix patch up नहीं करना है बुद्धर्म में भी त्रिडत्न थे और जैन धर्म में भी त्रिडत्न थे तो बुद्ध का त्रिडत्न जो है वह बुद्ध के नाम से सुरू होता है संग बुद्धम और संग तिन लेकिन जैन का त्रिण जो था सम्यक आशरन सम्यक ज्ञान और सम्यक दर्सन ये था ठीक है आई आगे बढ़ते हैं अब यहां पर बुद्ध के जन्म को आपको जदी भूल जाते हैं चुकि कई नाम हो जाता है जो लगता है कभी कभी जन्म होने लगता है कि यहां जन्म कहा था यहां तर आप गोलू एक नाम याद रखिये आपके टोले महले में नाम होगा गोलू तो गौतम भुद्ध का जन्म लूमनी में हुआ थहा पामेख मतलब बुड़ः ब्याकति मतलब भाइब एक्ति सा मतलब सन्यासी और सामत प्रतालव शो का मतलब शव मृत शरीर तो बीस बूस ठीक है आगे है थड़ी शेबन बहुत धर्म के त्रिड़तन तो बहुत धर्म के त्रिड़तन आप पीशे मैंने बता दिया है फिर यहां पर ट्रिक्स में आया बुद्धम संग बुद्ध के नाम से शुरू होता है बुद्धम के त्रिड़तन तो बुद्धधम संगि तूज्ध के त्रिड़तन अज जो भहoty बहुत महत्पुरण है क्योंकि मैंने जो भी कुछ arrange किया है वह निस्टित रुप से ज़्यादा important topics को मैंने लिया है कुछ western type का topic होता है जो कहानी के सार में शमाहित किया जाता है उसको मैंने नहीं लिया है तो आप नियमित रुप से वीडियो देखेंगे आपके काम में आएगा किशी भी रिक्षा के द्रिस्टी कौन से यह सारे points बहुत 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 important है यह अलग बात है कि हमारा चैनल BPSC based BPSC focus BPSC को 20S रुप से ध्यान में रखके तयारी किया जाता है कराया जाता है लेकिन कोई बात नहीं यह जो करें जीके हुता है वह किसी कि अग्जाम के लिए नहीं होता है वह सभी के लिए एक ही होता है